तो यहां पे हम आगे, यहां पे अब हमने क्या करना है, कि यहां पे हमने एक web view का जो है वो करना है, हमने एक डालना है display viewer जो हमें अपनी हमारी app में web के contents को दिखाएगा, तो यह अगर हम यहां पे हमारे composite में आ जाएं, composite के अंदर यह हमारे पास एक पड़ा हुए web view, web view जो ह है कि हम website को view कर सकते हैं, इसको हम यहां पे paste कर देते हैं, drag and drop कर देते हैं, एक complete हम web page को ले रहे हैं और इसको हम बढ़ा देते हैं, और अब अगर हम लाके देख लिए, तो यहां पे यह जो है, इसकी id create होगी है, review की, इसको हम further use करेंगे, और इसके बाद यह parents के साथ, align parent bottom ह और align parent left है और align parent राइट है, तो यह completely इसमें, जितने ही وہ match parent है, width और height तो जितनी parent की इसकी है, अतनी ही इसकी भी अपने width और height है, अब हम resource fall में आ जाते हैं, यहां पर हमें डिस्प्ले हो रहा है तो अब हमने अपने वेब पेज को डिस्प्ले करना है यहां पर हम क्या करते हैं यहां पर हम करते हैं find view, view को हमने find करते है find view by id आगया हमारे पस, तो ids में उसकी जो id थी हमारे पस, वो क्या थी, webview1 यह id थी हमारे पस, और यह हमने किया था, plus id, id plus का मतलब होता है, कि यह id को create भी करें, और एक id यह इसकी यह वली generate कर दे, अगर हम सिर्फ id करते हैं, तो यह इसकी id generate मां होती है, लेकि यह id पहले से available नहीं थी, इसलिए हमें generate की, और यह r.java file जो है, इसके अंदर यह पड़े होती है, अब यहां पर हम करते है r, r.id id आगया, और फिर अगर हम dot डालेंगे, और web लेकिंगे, नहीं यह हमारे पर display नहीं हो रहा, तो हम क्या करते हैं कि इसको करते है comments, और इसको भी करते है save, और हम जो हमारी यह file है, इसको हम save करते है, save करने के बाद अब हम वापस आते हैं इसके उपर, इसको हम करते है, uncommets, और यहां पर जो है, अब हम देखते है, id. और अब इसमें हम, web control space तो web view आ गया, अब यह हमारे पास क्या हो रहा है, यह web view जो, यह हमारे पास जो है, web view, इसको यह हमें id, यह हमें इससे link करवा रहा है, इसका यह pointer है, लेकिन अब हमने इस pointer को use करना है, तो हम यहां पर क्या करते हैं, हम यहां पर करते हैं, web view pointer, और equal to this कर देते हैं, लेकिन अब यह क्या है, pointer cannot be resolved to a variable, और create local field, अगर हम करना चाहें local variable, तो यह local variable कर देगा, field अगर हम करना चाहें तो यह हमारे पूरे other methods में भी होगा, लेकिन हम जरूरत ही हैं तो हम एक local variable कर देते हैं, यह view का आ गया, और यह हमारे पास आ गया, लेकिन यह view है, और यहां पर अगर हम देखें, तो यह हमारे पास यह web view है, तो हम क्या करते हैं, कि हम इसको web view करते हैं, और यह इसका इंपोर्ट कर लेते हैं हम इसको, तो यह हमारे पास इंपोर्ट आगी है, उसके बाद यह है, यह इसमें फिर फर्दर क्या problem मिस मैच आ रहा है, क्योंकि यह हमारे पास view की है, यह जो हमें pointer return कर रहा है, लेकिन हम उसको आगे फर्दर यह वह यूज कर रहे हैं web view में, तो हम इसकी type casting करते हैं, type casting में web view, यह, तो यह हमारी type casting होगी, लेकिन यह अभी जो है, वो कर रहे हैं कि हम इसको use नहीं कर रहे हैं, तो हम इसको use भी करते हैं बिल्कुल, और यह यहाँ पर क्या बता रहा है, कि यहाँ पर remove unused, unused imports, तो हम इसको करते हैं, simple save, तो save करने से यह organize imports कर देते हैं अब यहां पर हमने क्या करना है web view control space अगर हम करेंगे तो यह हम आप्शन दे देगा यह पहली वाली आप्शन इस पर हम click कर देते हैं यह होगा और इसके बाद हम इसके methods देखते हैं methods में हमें इसके method है load URL URL जो है यह स्ट्रिंग होगा तो यह आगे फर्दर यह लोड कर देगा load URL कर देते हैं और इसमें हम जो है डाल एक string लेकिन अभी हमने इसमें कोई string नहीं देए अब हम assets में आके देखते हैं तो हमारे पास जो है यह index.html जो है अब हम इस पर double क्लिक करें तो यह हमें जो है website display कराता है अब हम पर अगर आप यह देखें तो यह index.html है तो अब हम क्या करते हैं यहां पर हम करते हैं file.forward slash to और उसके बाद हमने करना है android-asset-index.html html था और अब हमने इसको कर देते हैं save अब को बहुत शुक्रिया